चलिए और बात करते हैं बजट की। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपने पिटारे से आम जनता को क्या दिया, क्यों इस बजट को लेकर विपक्ष हमलावर है और बीजेपी क्यों इसे भविष्य का बजट बता रही है, जानने के लिए TV9 Bharatvarsh ने बात की केंद्रीय वित्त मंत्री डॉक्टर राज्य मंत्री डॉक्टर भगवान किशन राव से। देखिए क्या कहा उन्होंने हमारे सवालों के जवाब में।
केंद्रीय बजट पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर Bhagwat Kishanrao Karad जी मौजूद हैं, Minister of State for Finance. किस तरीके से देखा जाए इस बजट को उनकी निगाहों से, आइए समझते हैं। डॉक्टर कराड़, बहुत स्वागत है सबसे पहले TV9 Bharatvarsh पर आपका। मैं ये समझना चाहता हूं कि विपक्ष ने हर जगह से आलोचना ही की है, आ, कहा है कि ये तो फ्यूचर की बात कर रहे हैं, इस साल के बारे में कुछ बता ही नहीं रहे हैं और लोगों के हाथ कुछ लगा नहीं आम लोगों के।
इस बजट एक अमृतकाल बोल के ये बजट अगले 25 साल का सोच के पेश किया है और इस बजट में अलग अलग सुविधा हर क्षेत्र के लोगों को देने का प्रयास किया है। उद्योग क्षेत्र हो, शिक्षा हो, टूरिज्म हो, ट्रांसपोर्ट हो, हर क्षेत्र का विचार करते हुए इस बजट में पैसा रखा है और मेरी पूरी उम्मीद है कि इस बजट से ग्राम विकास रहेगा, शालेय शिक्षा रहेगी, इसके सब जगह विकास हो जाएगा।
डॉक्टर साहब, इसमें लेकिन क्या ये आपको लगता है कि आने वाले दिनों में, इसको बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये बजट आने वाले दिनों में महंगाई को और बढ़ा देगा, ऐसा होगा क्या?
कैसा महंगाई को बढ़ा सकता है ये बजट? ये महंगाई का कौन सी चीज़ है जिसमें ये बजट बढ़ेगा, इसमें महंगाई बढ़ेगी, ऐसी कौन सी चीज़ है? एक भी चीज़ नहीं है। इनफैक्ट उद्योजक के लिए सहूलत दे चुके हैं, उद्योग बढ़ेंगे, रोजगार बढ़ेंगे, इनकम बढ़ेगा। तो शिक्षा के लिए इस बजट में पैसा रखा है, हेल्थ के लिए अच्छा पैसा रखा है। टोटल बजट अगर देखें तो thirty nine lakhs forty five thousand crore का ये बजट है। लास्ट ईयर का बजट थर्टी सेवन लाख करोड़ था अप्रॉक्सीमेटली I am saying. तो अभी ये थर्टी नाइन बोलते टू दो, दो से सवा दो लाख करोड़ से बजट बढ़ चुका है और ये पूरे पूरे अगदी बॉर्डर के गांव से लेके बड़े शहर तक विकास कैसा हो, हर गरीब से लेके अच्छा उद्योग उद्योजक तक, पर्टिकुलरली स्मॉल उद्योजक का कैसा हो, इसमें सब सभी का ख्याल कर चुके हैं।
मिडिल क्लास क्या सरकार की स्कीम ऑफ थिंग्स में नहीं है क्या? उसको बजट में राहत का कोई प्रोविजन दिखाई नहीं दिया और वित्त मंत्री ने कहा कि नया बजट का कोई प्रोविजन नहीं है, बस इसी में राहत माने मिडिल क्लास।
नहीं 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 नहीं, मिडिल क्लास को क्या लगता है? मिडिल क्लास को घर लगता रहने को, घर के लिए इसमें पैसा रखा है। मिडिल क्लास को घर में पानी लगता है, जल जीवन मिशन है, पावर लगती है, लाइट लगती है, उसके लिए इसमें बजट है। उतना ही नहीं तो हेल्थ अच्छा रहना चाहिए, हेल्थ के लिए इसमें बजट है। तो उसमें हाथ को काम लगता है, तो काम करना, अगर अगर मिडिल क्लास किसान है तो किसान के लिए बजट है। अगर समझो ज़रा अगर उसको जॉब चाहिए या उद्योजक है समझो, तो उद्योजक के लिए छोटे उद्योजक रहो या बड़ा उद्योजक रहो, तो सब उद्योजक के लिए इसमें बजट में पैसा है। तो ये बजट एक एक चीज़ मुझे ऐसा बताओ कि जिसमें ये बजट में पैसा नहीं है। हर क्षेत्र में हर तरह के इंसानों का, हर तरह के इंसान का इसमें सोच के बजट रखा है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस भारत देश में रहने वाले हर सिटीज़न इस बजट से उसको फ़ायदा हो सकता है। लेकिन विरोधक आलोचना कर रहे, उनका काम ही है आलोचना करना।
कॉरपोरेट टैक्स में छूट, लेकिन इंडिविजुअल टैक्स में कोई रियायत नहीं।
मैं, मैं पहले ही बोला आपको 25 साल आगे रख के बजट किया है और इसमें स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी लाने का कोशिश किया है। और आप जो सेल्फ असिस्टमेंट करके इनकम टैक्स भरना है, सेल्फ असिस्टमेंट, समझो मुझे लगता है कि मेरे थोड़े गलती हो गई तो उसको भी 2 साल पीछे जाके आप इनकम टैक्स वापस असिस्टमेंट कर सकते हैं। ऐसे अलग-अलग सुविधा दे चुके हैं ये बजट में। इसलिए मेरा कहना है कि ये बजट बहुत ही अच्छा है और अच्छा है, सब लोगों के लिए ठीक है, और विरोधक तो विरोध करेंगे ही।
आ, सर, अब ये भी बता दीजिए कि ये डिजिटल वर्चुअल करेंसी को लेकर एक्चुअली उन असेट्स को लेकर क्या प्रोविजन है, क्योंकि कई लोग कह रहे हैं कि ये जो 30 परसेंट का टैक्स लगाकर एक तरीके से उन क्रिप्टो करेंसी को लेजिटिमेट करने का काम कर दिया गया जिनकी लेजिटिमेसी पहले सवाल के घेरे में थी।
क्रिप्टो करेंसी को करेंसी बोल के कंसिडर नहीं किया है। क्रिप्टो में लोगों ने इसके ऊपर जिनको प्रॉफिट मिला है, जिनके एसेट तैयार हो चुके हैं, तो एसेट के ऊपर टैक्स लगाना ये गवर्नमेंट का काम है, इसीलिए इसको 30% टैक्स लगाया है। भारत देश खुद की डिजिटल करेंसी निकालने वाली है आरबीआई के अंदर, आरबीआई के गवर्नेंस में, जो एक आधी सेंट्रल बैंक समझो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के इसमें एक आधी डिजिटल करेंसी लाने के बाद डिजिटल करेंसी लाए तो उसको प्रिंटिंग नहीं लगेगी, वो ट्रांसपेरेंट रहेगी, उसकी ट्रांसपेरेंट रहेगी तो भ्रष्टाचार कम हो जाएगा। ये नया, नया भारत सरकार का अ, सोच है, पाउल है, और इसलिए सबको, सबके लिए डिजिटल करेंसी बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये भारत सरकार ने लाई है इस बजट में।
तो इसमें सर यही क्लैरिटी चाहिए कि क्या ये डिजिटल वर्चुअल एसेट्स जिसमें नॉन फंजिबल टोकन है, क्रिप्टो करेंसी है, इसका इसका दायरा क्या रहेगा सर? ये थर्टी परसेंट जो टैक्स इम्पोज होगा कमाई पर, ये किन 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 चीज़ों के ज़रिए, क्या क्रिप्टो से होने वाली?
टैक्स है थर्टी परसेंट है करेंसी, मैं पहले बोल रहा हूँ करेंसी बोल के टैक्स लगाया वाला नहीं है। ये टैक्स जो लगाया है तो ये ये टैक्स जो लगाया वाला है तो ये एक एसेट बोल के टैक्स लगाया वाला है, एक इनकम बोल के टैक्स लगाया वाला है। और जहाँ इनकम होगा वो तो टैक्स लगाना है, और जहाँ ट्रांसफ़र है उधर भी टीडीएस लगता है, तो इसको ओनली इनकम टैक्स नहीं लगाया तो टीडीएस भी ये वन परसेंट लगाने वाले हैं।
अब ये जो सीबीडीसी है sir, central bank digital currency, अब जो आरबीआई लेकर आएगा जिसके संदर्भ में आज इशारा मिला, और जो बाकी क्रिप्टो करेंसी हैं सर, ए, उन क्रिप्टो करेंसी को लेकर प्रोविजन आगे क्या होगा सर? क्या सरकार मान्यता नहीं देगी लेकिन वो चलते रहेंगे, या फिर उनके बैन करने के संदर्भ में कोई कदम उठाया जाएगा, होगा क्या?
वो तो अगला सोच मैं बता नहीं सकता, लेकिन मैं इतना ही आज बताना चाहता हूँ, क्रिप्टो करेंसी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्सेप्ट नहीं किया है। क्रिप्टो करेंसी नहीं है भारत देश में। क्रिप्टो के ऊपर टैक्स लगाया, वो इनकम बोल के टैक्स लगाया वाला है, लेकिन डिजिटल करेंसी एक्सेप्ट किया है। डिजिटल करेंसी चालू होने वाली है। डिजिटल करेंसी रिजर्व बैंक के अंडर नेतृत्व में गवर्नेंस में काम करेंगी और उसी से बहुत सारे फायदे हो सकते हैं।
तो इधर कुछ बहुत ज़्यादा नहीं मिला। क्या आने वाले दिनों में लोग उम्मीद करें सर कि ये बजट बेशक बहुत ज़्यादा डोल आउट्स नहीं दे पाया, लेकिन क्या आने वाले दिनों में उसकी नींव रखी गई है कि लोगों को ज़्यादा राहत और डोल आउट्स दिए जा सकेंगे?
ये बजट राहत देने वाला बजट है, ये बजट देश का विकास करने वाला बजट है। ये बजट करते समय भारत समृद्ध कैसा बने, भारत विकसित कैसा बने, हर नागरिक को फायदा कैसा मिले, ये सोच समझ के किया वाला बजट है।
चुनावों के परिप्रेक्ष्य में आप इसको रूलिंग पार्टी के लिए हिसाब से ठीक मानते हैं या नुकसान हो सकता है, रिस्क भी हो सकता है?
सी रूलिंग पार्टी या बाकी इसमें सोच करने की ज़रूरत नहीं, सब सब सामान्य लोगों का विकास कैसा हो ये सामने करते हुए बजट किया है ना भाई साहब।
सर्वसामान्य का विकास कैसे हो ये सोचकर सरकार ने ये बजट किया है। बहुत धन्यवाद। इसमें कोई चुनावी फायदा या नुकसान नहीं सोचा गया है। बहुत धन्यवाद आपका डॉक्टर कराड़, हमसे बातचीत करने के लिए, TV9 Bharatvarsh को वक्त देने के लिए।